हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ आप लोग अपने mobile se बिल्कुल फ्री में cv, जिसे हम रिज्यूमी भी कहते हैं, कैसे बना सकते हैं जॉब के लिए। अगर आपको ऑनलाइन किसी जॉब के लिए अप्लाई करना हो और आपको इसमें परफेक्ट बिल्कुल cv चाहिए तो इस ऐप की हेल्प से जो मैं आपको बताने वाला हूँ और मैं आपको पूरा बना के दिखाने वाला हूँ, उसकी हेल्प से आप लोगों को फ्री में बना पाएंगे। तो आप लोगों को कुछ नहीं करना है, सिंपली आपको आना है प्ले स्टोर पर। प्ले स्टोर पर आने के बाद आपको सर्च करना है। यहाँ पर मैं आपको सर्च करके दिखाता हूँ इंटेलिजेंट cv. यहाँ पर मैं लिख दिया इंटेलिजेंट cv. तो आप लोगों को देखिए फर्स्ट ही नंबर में मिल जाएगा यहाँ पर रिज्यूम बिल्डर ऐप। तो यहाँ पर रिज्यूमी बिल्डर ये है, इसके 10 मिलियन प्लस डाउनलोड्स, आप डाउनलोड्स देख लीजिए और लोगो देख लीजिए। आपको इसे ही इंस्टॉल करना है तो यहाँ पर इंस्टॉल पर क्लिक कर दीजिए। जब तक ये इंस्टॉल हो रहा है मैं वीडियो कर देता हूँ फास्ट ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो। बिल्कुल छोटा सा ऐप था तो तुरंत ये इंस्टॉल हो गया। अब मैं आपको दिखाता हूँ इसे ओपन करके। तो देखिए ये ऐप आ चुका है, मैं इसे ओपन करके दिखाता हूँ और आपको पूरा बना के दिखाऊंगा मैं एक परफेक्ट रिज्यूम ही कैसे आपको बनाना है। तो देखिए ये आपका हो चुका है ऐप ओपन। आपको क्रिएट का बटन नीचे दिख रहा है, उस पर आप लोगों को क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपसे कुछ डेटा मांगा जाएगा ताकि, ताकि आपका रिज्यूम ही अच्छी तरह से बन पाए। तो आपको यहाँ पर पर्सनल डिटेल्स पर पहले नंबर पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको डालना है अपना नेम। मैं यहाँ पर सैम्पल नेम डाल देता हूँ कुछ भी। यहाँ पर मैंने डाल दिया कोई भी नाम। और यहाँ पर एड्रेस डालना है तो एड्रेस आप लोग अपना डाल दीजिए जहाँ पर आप रहते हैं वो एड्रेस आपको डालना है। मैं यहाँ पर सैम्पल एड्रेस डाल रहा हूँ क्योंकि मैं अपना cv बना चुका हूँ, तो मैं यहाँ पर कोई भी एड्रेस डाल देता हूँ सिंपल। ये आपको सिर्फ समझाने के लिए मैं बना रहा हूँ। यहाँ पर ईमेल आईडी आप डालें। ईमेल आईडी आपको वो डालनी है जो आपको अपने जॉब के लिए अप्लाई करते टाइम लगानी है, वो आप यहाँ पर ईमेल आईडी एंटर कर दीजिएगा। मैं यहाँ पर डाल देता हूँ कोई भी ईमेल। और फिर उसके बाद आपको यहाँ पर डालना है अपना मोबाइल नंबर। तो मोबाइल नंबर मैं यहाँ पर सैम्पल के लिए ज़ीरो ज़ीरो कर देता हूँ। ये मैंने डाल दिया। इतनी डिटेल्स डालने के बाद आप लोगों को यहाँ पर चेंज का बटन दिख रहा है नीचे, यहाँ पर क्लिक करना है और अलाउ कर देना है इसे परमिशन को। और अपने mobile se सिलेक्ट कर लेना अपनी फ़ोटो को। आपकी पासपोर्ट साइज फ़ोटो होनी चाहिए, तो आपको बिल्कुल स्क्वायर शेप की फ़ोटो लेनी है। मैं यहाँ पर मेरे mobile में जो भी फ़ोटो एक सैंपल अवेलेबल होगी किसी ऐप या लोगो वगैरह की, वो मैं यहाँ पर लगा देता हूँ क्योंकि मैं सिर्फ आपको समझाने के लिए ये बना रहा हूँ। तो मैंने ये लगा दी फ़ोटो, ये मैंने एक ऐप की यहाँ पर लगा दिया फ़ोटो। अब यहाँ पर आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को नीचे आना है और यहाँ पर ऐड का बटन दिख रहा है, ऐड और सेव, तो आपको ऐड पर क्लिक करना है। थोड़ा सा और डेटा ऐड करना है तो यहाँ पर देखिए आप इनमें से कुछ भी ऐड कर सकते हैं इनेबल करके। तो देखिए डेट ऑफ बर्थ ऐड करना जरूरी है, तो आपको यहाँ पर इनेबल पर क्लिक कर देना है डेट ऑफ बर्थ पे। और फिर उसका डेट ऑफ बर्थ का यहाँ पर ऑप्शन आ जाएगा एंटर करने का, तो आप अपनी डेट ऑफ बर्थ डाल दीजिए। मैं सैम्पल के लिए कोई भी डाल देता हूँ, ये मैंने डाल दी। अब यहाँ पर ऐड पर आप लोगों को नीचे अगेन क्लिक करना है एक और बार, और यहाँ पर आप, आप नेशनैलिटी इनेबल कर दीजिए। और यहाँ पर नेशनैलिटी आप इंडिया से हैं तो आप इंडियन लिख दीजिए।
और फिर उसके बाद अगेन ऐड पर आपको क्लिक करना है नीचे और मैरिटल स्टेटस इस पर क्लिक करना है। और यहाँ पर आप अपना मैरिटल स्टेटस, आप मैरिड हैं या सिंगल हैं, ये सब लिख दीजिए। और फिर उसके बाद आपको ऐड पर क्लिक करना है अगेन। और यहाँ पर आप अपनी वेबसाइट हो तो वो यहाँ पर इनेबल करके डाल दीजिएगा, लिंक्डइन अकाउंट और यहाँ पर Facebook, Twitter वगैरह जो भी आपका अकाउंट हो वो आप यहाँ पर ऐड कर देंगे तो बेटर रहेगा। मेरे यहाँ पर आप कुछ भी नहीं है और इसके काम का, तो मैं यहाँ पर नीचे इसे सेव कर देता हूँ। देखिए मैं बैक आ गया और सेव पर आपको क्लिक कर देना है। अब आप लोगों को यहाँ पर एजुकेशन पर क्लिक करना है, यहाँ पर नीचे सेकंड नंबर पर एजुकेशन। यहाँ पर आपको अपनी एजुकेशन की क्वालिफिकेशन डालने हैं, आप टेंथ की ग्रेड वगैरह, ट्वेल्थ के, ये मेन क्लासेस के आपको ग्रेड डालने हैं। और जो आपने डिग्री की है ग्रेजुएशन, आप अगर पोस्ट ग्रेजुएट है तो आपको दो डालनी होंगी, दो या तीन जितनी आपने की है डिग्री। तो यहाँ पर देखिए ऐड पर आपको क्लिक करना है। जैसे पहले मैं क्लास टेंथ का डाल देता हूँ, क्लास टेंथ मैंने डाल दिया। और स्कूल यहाँ पर कोई भी एक्स वाई जेड कोई भी स्कूल मैं यहाँ पर सैंपल के लिए आपको दिखा रहा हूँ, आप अपने स्कूल का नाम डालिएगा और ग्रेड जो आपका ग्रेड आया हो वो आप डाल दीजिए। मैंने डाल दिया। आप अपनी परसेंटेज भी यहाँ पर डाल सकते हैं। और ईयर, किस ईयर पे आपने ये क्लास की थी, एग्जाम कब आपने अटेंड किया था इसका, तो मैं डाल देता हूँ कोई भी क्लास, ये मैंने डाल दी। अब आपको ऐड पर अगेन क्लिक करना है। तो देखिए ये एजुकेशन वन हो गया और एजुकेशन टू, ये एक के बाद एक बिल्कुल लिस्ट बन जाएगी बॉक्सेस के अंदर कॉलम, तो आप देख लीजिएगा, बहुत अच्छा लगेगा ये। आपको यहाँ पर क्लास ट्वेल्थ का भी डेटा डाल देना है। क्लास इलेवन ट्वेल्थ का डेटा इंपॉर्टेंट रहता है, तो आप यहाँ पर क्लास ट्वेल्थ का डाल दीजिए। जिस भी आपने यहाँ पर क्लास ट्वेल्थ और स्कूल जिस भी स्कूल से की हो वो आप डाल दीजिए, एक्स वाई जेड कोई भी। और यहाँ पर ग्रेड स्कोर, तो आप लोगों को ग्रेड और स्कोर यहाँ पर डालने होंगे। तो आप क्लास ट्वेल्थ के आगे जो आपने सब्जेक्ट किया हो वो आप यहाँ पर डाल सकते हैं, जो भी आपने सब्जेक्ट लिया हो ट्वेल्थ में। और यहाँ पर आपको ग्रेड डालना है, ग्रेड जो भी आपका आया हो। और फिर उसके बाद ईयर, कौन से ईयर पे आपने ये क्लास की थी, एग्जाम कब दिया था आपने, तो ये मैंने डाल दिया। और आप लोगों को ऐड पर आगे क्लिक करना है। आपको आप यहाँ पर देखिए टेंथ ट्वेल्थ आपने डाल दी। अब यहाँ पर ग्रेजुएशन आप डाल दीजिएगा, जो आपने ग्रेजुएशन जो भी आपने की है, जो भी आपने डिग्री की हो, तो मैं कोई भी डाल दिया, जैसे मैंने बीए डाल दिया। और यूनिवर्सिटी कोई भी आपको जो भी आपने जिस कॉलेज से की हो तो यहाँ पर आप वो डाल दीजिए। और ग्रेड डाल दीजिए, किस कितने ग्रेड के साथ आपने ये ग्रेजुएशन कंप्लीट की थी और कौन से ईयर पे की थी, तो ये मैंने कर ली। और यहाँ पर देखिए, अब अगर आप पोस्ट ग्रेजुएट है तो आप अगेन ऐड पर क्लिक करके आप अपनी पोस्ट ग्रेजुएट जो आपने डिग्री की है वो आप वहाँ पर डाल दीजिएगा। मैं सेव कर देता हूँ। और उसके बाद आपको यहाँ पर एक्सपीरियंस पर क्लिक करना है और ऐड पर क्लिक करना है। तो देखिए एक्सपीरियंस जो आपको हो, अगर आप फ्रेशर हैं तो आप लोग यहाँ पर एक्सपीरियंस पर सीधा लिख दीजिए फ्रेशर, और आप लोगों को सिंपली सेव कर देना है, या फिर नो एक्सपीरियंस भी आप लिख सकते हैं, फ्रेशर ज़्यादा बेटर रहेगा। और यहाँ पर अगर आपको एक्सपीरियंस है तो आप यहाँ पर लिख दीजिए कि किस कंपनी में आप पहले काम करते थे और जॉब का टाइटल क्या आप काम करते थे, आप एग्जीक्यूटिव थे या फिर कस्टमर केयर में काम करते थे, क्या काम करते थे आप, वो आपको यहाँ पर डाल देना है। और कब से कब तक आपने काम किया और थोड़ी सी डिटेल डाल देनी है उस कंपनी की कि आपने क्या काम किया वहाँ पर, किस जॉब पर आप थे। आपने अगर दो तीन अलग अलग कंपनीज में काम किया तो आप यहाँ पर ऐड पर क्लिक करके और भी डेटा डाल सकते हैं। तो जैसे मैं यहाँ पर कोई भी डेटा डाल देता हूँ, कंपनी जैसे एबीसी कंपनी, मैंने सैंपल के लिए दिया जॉब टाइटल, तो कोई भी जॉब मैं यहाँ पर करता था एक्स वाई जेड एग्जीक्यूटिव, और यहाँ पर कब से कब तक आपने की तो आप डेट डाल दीजिए कोई भी, और फिर उसके बाद आपको यहाँ पर डिटेल डाल देनी है और सेव कर देना है। और फिर उसके बाद आप लोगों को यहाँ पर स्किल्स, स्किल्स का ऑप्शन मिल जाएगा नीचे, उस पर क्लिक करना है। मैंने डेट वगैरह वहाँ पर नहीं डाली, नहीं तो आपका टाइम खराब होगा फालतू में, तो इसलिए आप लोग डाल दीजिएगा, ये सिर्फ सैंपल है। अब यहाँ पर आपको मैं बता रहा हूँ आपको कहाँ पर क्या ऐड करना है। स्किल्स पर आपको ऐड पर क्लिक करके यहाँ पर अपने स्किल्स डालने हैं, आपके अंदर क्या क्वालिटीज़ हैं, एक्सीलेंट कम्युनिकेशन स्किल्स, और फिर उसके बाद आपको ऐड पर क्लिक करना है और यहाँ पर आप लिख सकते हैं टीम कोलेबोरेशन, और अब आप फिर से ऐड में क्लिक कीजिए। ऐसे आपको एक एक करके हर में अलग अलग आप लोगों को ऐड करता जाना है ताकि ये एक के नीचे एक लिस्ट जैसा आए, पूरा वैसा ही आएगा। आप लोग ऐसे लिखिएगा जैसे मैं बता रहा हूँ। तो आप लोगों को यहाँ पर अब तीसरी आपको जो भी आपके अंदर क्वालिटी हो, आपको स्किल लग रही हो कि हाँ ये स्किल मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ, इस जॉब के लिए बेटर रहेगा, तो आपको अपने स्किल्स यहाँ पर लिख देने हैं सारे। मैं यहाँ पर इतने ही दो ही रहने देता हूँ, नहीं तो मैं एक दो और ऐड कर देता हूँ, मैं वो कर देता हूँ, फिर उसका सेव कर देंगे हम। तो मैंने ऐड कर लिए हैं और अब हमने सेव पर क्लिक कर दिया। अब आपको ऑब्जेक्टिव पर क्लिक करना है। ऑब्जेक्टिव पर क्लिक करने के बाद आप लोगों को यहाँ पर लिखना है आपकी जॉब का ऑब्जेक्टिव कि मैं इस कंपनी के लिए अपने फुल पोटेंशियल के साथ काम करूँगा, कंपनी की ग्रोथ के लिए, ये सब आप लोगों को लिखना होगा। तो मैं यहाँ पर कोई भी यहाँ पर कंटेंट लिख देता हूँ। आप लोगों को यहाँ पर एग्जाम्पल्स भी मिल जाएंगे। देखिए यहाँ पर एग्जाम्पल लिखा हो, इस पर आप क्लिक कीजिए और यहाँ पर देखिए I have a highly drive and recent business school, यहाँ पर आई सीक चैलेंजिंग अपॉर्चुनिटीज़, देखिए यहाँ पर ये सैंपल मिल जाएंगे आपको, जो अच्छा लगे अपने अकॉर्डिंग। देखिए कितने सारे मिल गए हैं आपको, तो आप लोगों को उस पर क्लिक कर देना है। जैसे मुझे यहाँ पर ये वाला अच्छा लग रहा है तो मैं ये लिख देता हूँ। देखिए मैंने ये क्लिक किया तो ये लिख गया है। आप लोग एग्जाम्पल्स पर जाकर कोई और भी आपको अगर अच्छा लगे तो आप लोग वो भी लिख सकते हैं, जैसे ये वाला आप लिख सकते हैं। तो आप सेव पर क्लिक कर दीजिए सिंपली, तो आपका ऑब्जेक्टिव तो हो गया। आप खुद से भी लिख सकते हैं, अपने आप आप लिख सकते हैं जो आपको बेटर लगे। अब देखिए आपके नेक्स्ट स्टेप क्या है। आप लोगों को यहाँ पर आपने ये सारी डिटेल्स फिल कर दी। रेफरेंस आप लोगों को करना हो तो आप कर दीजिए, नहीं तो रहने दीजिए। रेफरेंस का मतलब होता है आप कहाँ से आपने इस कंपनी के बारे में सुना है, ये सब आप लोगों को ऐड करना होगा। तो आप इसे छोड़ दीजिए, ये किसी काम का नहीं है। अब आप लोगों को सिंपली आ जाना है व्यू CV पर। व्यू CV पर क्लिक करने के बाद ये ऐड शो हो रहा है तो ऐड आप कट कर दीजिए। और अब यहाँ पर देखिए यहाँ पर काफ़ी सारे सैंपल्स आप लोगों को मिल जाएंगे, किस टाइप का आपको CV बनाना है, फॉर्मेट अलग अलग है। तो मुझे जो बेटर लगता है वो है नाइन्थ नंबर वाला। आप लोगों को जो बेटर लगे वो आप देख लीजिए अपने अकॉर्डिंग। नाइन्थ नंबर वाला ये बेटर मुझे लगा तो मैंने इस पर क्लिक कर दिया। अब आप लोग यहाँ पर जूम का बटन देख रहे हैं, उस पर क्लिक करके जूम भी कर सकते हैं कैसा CV बना हुआ है। और फिर उसके बाद आप लोगों को यहाँ पर डाउनलोड का बटन दिख जाएगा, उस पर आप लोगों को क्लिक करना है। तो देखिए ये डाउनलोड हो चुका है, आपको लोकेशन दिख जाएगी आपके मोबाइल में कहाँ पर ये डाउनलोड है, तो आप वहाँ से इसे ओपन कर सकते हैं। तो आप शेयर पर क्लिक करके अपने दूसरे मोबाइल पे व्हाट्सएप के थ्रू सेंड कर लीजिए। तो ये व्हाट्सएप के थ्रू सेंड हो जाएगा, मैं सेंड नहीं कर रहा हूँ। तो आपका ये CV भी तुरंत, आपका ये रिज्यूम ही तुरंत तैयार हो जाएगा बहुत ही ईजिली। थोड़े ही स्टेप्स को फॉलो करके आपने बहुत ही अच्छा परफेक्ट रिज्यूम बना लिया है। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब करने साथ साथ बगल वाले बेल आइकन को टर्न ऑन करना मत भूलिएगा।